दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम Navodaya क्लास के अंतर्गत संख्या पद्धति के 10 महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आज के वीडियो का जो पहला प्रश्न है और इस पीडीएफ का आप देख सकते हैं ग्यारहवां नंबर का प्रश्न है। इसका अर्थ यह हुआ कि इसका प्रश्न क्रमांक एक से लेकर के 10 तक के प्रश्नों का जो वीडियो है हमने पहले ही जारी कर दिया है। वो जो वीडियो है यह वाला वीडियो है जिसे आप सभी ने देखा भी है। यदि नहीं देखे होंगे तो इस वाले वीडियो का जो लिंक है मैं आज का जब क्लास समाप्त होगा तो उसके लास्ट में आपको दे दूंगा, उसको आप आराम से देखिएगा। तो सबसे पहले आज के प्रश्न जो है, पहला जो प्रश्न है आज की वीडियो का, जो इस वीडियो का, इस पीडीएफ का जो है ग्यारहवां प्रश्न है, उसको हल करते हैं। यहाँ पर हम प्रश्न को केवल हल नहीं करेंगे, साथ ही साथ यह समझते जाएंगे कि ऐसे प्रश्न में क्या-क्या परेशानी आती है उसको भी समझाते जाएंगे ताकि बच्चों को काफ़ी सुविधा हो सके। यहाँ पर जो ग्यारहवां प्रश्न उसको पढ़िएगा। यहाँ पर लिखा है कौन सा जोड़ा सही है। जब भी ऐसे प्रश्न आते हैं तो सर, सरल प्रश्न होने के बाद भी, ये प्रश्न काफ़ी सरल है, बच्चे ऑप्शन देख करके उलझ जाते हैं और ऐसी छोटे-छोटे प्रश्नों में वो गलतियां कर देते हैं। बड़े-बड़े प्रश्न तो आसानी से बना लेते हैं, लेकिन ऐसे प्रश्नों में कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि एक ही प्रकार के चिन्ह को बार-बार देख रहे हैं। तो ऐसे प्रश्नों को बिल्कुल आराम से बच्चों को बनाना चाहिए, धैर्य से बनाना चाहिए। सबसे पहले हमको समझना होगा कि ये जो चिन्ह दिया है इसका मतलब क्या है। ये जो चिन्ह है छोटा और बड़ा का चिन्ह है, ये तो सभी जानते हैं, लेकिन अक्सर कंफ्यूजन रहता है कि किस तरफ छोटा होगा किस तरफ बड़ा होगा। तो सामान्य सी बात है, जब भी ऐसे चिन्ह बनाते हो तो जिधर नुकीला रहेगा, नोक वाला जो हिस्सा होता है वो होता है छोटे की तरफ और इधर जो होता है बड़े की तरफ। सिंपल सा चीज़ है, जो बड़ा मुंह खुला है ये बड़े की तरफ है, जो नुकीला है वो छोटे की तरफ। अब इसी आधार को ध्यान रखिएगा। अब हम इस चिन्ह को देखते हैं। सबसे पहले इस चिन्ह का मतलब है कि इधर जो संख्या है इससे छोटा होगा, ठीक है, पहला हो गया। अब हम देखते हैं कि क्या वास्तव में सही है, अर्थात वास्तव में ये छोटा है। तो छोटे और बड़े की पहचान करने के लिए जो पहला काम है, पहला काम है अंकों को गिनना चाहिए। मैं क्रम भी बताऊंगा क्योंकि ये तो उदाहरण मात्र है, परीक्षा में कई प्रकार से प्रश्न पूछे जाएंगे, लेकिन आपको समझना होगा कि किस प्रकार से आपको बनाना है। पहला जो काम होता है अंकों को गिनना होता है। तो यहाँ पर देखो एक अंक, दो, तीन, चार, पाँच अंकों की संख्या है, ये भी पाँच अंकों की संख्या है, दोनों पाँच पाँच अंक की संख्या। तब अगला काम होता है कि इसका जो इस तरफ से, इस तरफ से पहला अंक क्या है, पहला अंक यहाँ पर आठ है और पहला अंक यहाँ पर सात है। तो जब पहला अंक आठ है, सात से बड़ा है, इसका मतलब ये पूरी संख्या जो है इससे बड़ा होगा। अब यहाँ पर चिन्ह देख सकते हो, चिन्ह के अनुसार से ये छोटा होना चाहिए, लेकिन ये तो है बड़ा, तो हमको चिन्ह को सुधारना है क्या।
चिन्ह को नहीं सुधारना है, ये ऑप्शन गलत है, सीधा बात। अब इसी प्रकार से इसको भी देखो, ये भी पांच अंकों की संख्या, ये भी पांच अंकों की संख्या है। अब हम देखो यहाँ पर क्या करेंगे, इधर से पहला अंक देखते हैं पाँच है, इधर से पहला अंक पाँच है, यहाँ पर शून्य है, यहाँ पर शून्य, ये अभी तक बराबर है, ये भी पाँच, ये भी पाँच, यहाँ पर शून्य है, यहाँ पर पाँच है, इसका मतलब ये संख्या बड़ा हुआ। देखो चिन्ह किस तरफ है, छोटे की ओर है, मतलब ये भी ऑप्शन क्या होगा, गलत होगा, क्योंकि ये संख्या बड़ा है लेकिन चिन्ह क्या बता रहा है कि ये ये जो है इससे छोटा है, है ना। ये जो संख्या है पचास हजार पाँच सौ पचास, पचास हजार पाँच सौ पाँच से छोटा है, ऐसा बता रहा है। कौन सा, ये चिन्ह जो है, तो इसका मतलब चिन्ह जो है गलत लगा है, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। अब इसको भी देखते हैं, ये भी चार अंकों की संख्या है, ये भी चार अंकों की संख्या है। यहाँ पर देखो ये छः है, ये पाँच है, इसका मतलब ये बड़ा है। अब चिन्ह को देखते हैं, चिन्ह जो है इस तरफ बड़ा होना चाहिए, रियल में बड़ा है, इसका मतलब यही सही उत्तर है। अब आगे देखते हैं तो ये तो दोनों बराबर, यहाँ पे बराबर का चिन्ह होना था जो कि छोटा बड़ा का है, तो ये भी गलत है। इस प्रकार जो है ग्यारहवां प्रश्न का जो उत्तर है वो ऑप्शन होगा सी। अब ये हमने तो उदाहरण के रूप में यहाँ पर प्रश्न रखा, परीक्षा में जब ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे तो उस तरीके को आपको अपनाना है, पहले अंकों को गिनना है, उसके बाद जो है क्रम से आपको कंपेयर करते जाना है, तुलना करते जाना है। अब जो है अगला प्रश्न जो है बारहवां नंबर का प्रश्न, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत ही गलतियां भी होती है इसमें। तो इस प्रश्न को सबसे पहले आप पढ़िए और इसका जो उत्तर यदि जानते हैं तो कमेंट कीजिए। प्रश्न है पैंतीस से अस्सी के बीच कितने प्राकृत संख्या होंगे? ऑप्शन ए पैंतालीस, ऑप्शन बी चौवालीस, ऑप्शन सी छियालीस, ऑप्शन डी जो है पचास। अब इसको हल कैसे करेंगे? तो अक्सर क्या होता है, पैंतीस से अस्सी अर्थात कई बच्चे जो है पैंतालीस को उत्तर दे देंगे, पैंतालीस को उत्तर दे देंगे जो कि गलत है। अब मैं बता रहा हूं कि इसको हल कैसे करेंगे। यहाँ पर तो पैंतीस से लेकर के अस्सी दे दिया है, तो सामान्य से कई बार क्या करते हैं, पैंतीस से लेकर के अस्सी तक लिख लोगे, उसके बाद गिनोगे, ये आप सामान्य तरीका है। लेकिन यदि यदि जो है यदि पैंतीस से आठ सौ दे देगा तब कैसे करोगे, गिनते बैठोगे क्या, फिर तो बहुत समय हो जाएगा, है कि नहीं। तो ये तरीका कारगर नहीं है। आपको मैं दूसरा तरीका बता रहा हूँ। दूसरा तरीका समझने के लिए छोटा सा मैं उदाहरण और दूंगा, फिर इसको बनाएंगे, ठीक है। देखिए प्राकृत संख्या क्या होता है, गिनती। गिनती जो हम गिनते हैं वही प्राकृत संख्या है। बहुत ही सरल तरीका से मैंने प्राकृत संख्या को एक्सप्लेन किया है, ठीक है। यदि प्राकृत संख्या के बारे में आप जानना चाहते हैं तो यूट्यूब में आप सर्च करेंगे, यूट्यूब में सिंपल सा सर्च करना, बता रहा हूँ कैसे सर्च करना, लिखना यूट्यूब में प्राकृत संख्या बाई Ujjwal Lakshya, ऐसा लिखना, ठीक है, Ujjwal Lakshya लिखना, आपको जो है प्राकृत संख्या का वीडियो मिलेंगे। बहुत ही अच्छे वीडियो है। देखिए यहाँ पर मैंने दो तीन वीडियो सिर्फ प्राकृत संख्या के लिए बनाया है, इसको आप देख के बिल्कुल समझ जाइएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं इस प्रश्न को कैसे हल करें।
यहाँ पर देखो उदाहरण के तौर पर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यहाँ तक मैंने संख्या लिख दिया। चलो दस को भी लिख दूंगा, दस को भी लिख दिया। अब यदि मैं पूछता हूँ कि पाँच से पाँच से दस के बीच, पाँच से दस के बीच कितनी संख्या है, तो कुछ बच्चे बोलेंगे फट से कि पाँच संख्या, ऐसे बोलेंगे, जो कि गलत है। आप चेक कर लीजिए, यहाँ पर पाँच है, यहाँ पर दस है, इन दोनों के बीच अर्थात इसको नहीं गिनना है और इसको नहीं गिनना है, गिनना है क्या? नहीं गिनना है। तो आप देख सकते हो ये एक संख्या, दो संख्या, तीन संख्या, चार संख्या हुआ। आपने तुरंत बताया था पांच संख्या, जो कि निकल रहा है चार संख्या। अब ये कैसे हुआ इसको समझिए। यदि हम गिनते हैं तो सामान्य तौर पे हम जब गिनती शुरुआत करते हैं तो एक से करते हैं, है ना भाई। हम गिनती शुरुआत करते हैं एक से और जहां तक गिनना चाहते हैं गिन सकते हैं। लेकिन इसमें हम कहाँ से शुरुआत करें गिनना, छः से कर रहे हैं। देखो कहाँ से कर रहे हैं, छः को हम एक बोल रहे हैं, वाले पहली संख्या, ये दूसरी संख्या, ये तीसरी संख्या, ये चौथी संख्या है कि नहीं। अर्थात हम एक से लेकर के एक से लेकर के पांच तक की संख्याओं को नहीं गिन रहे हैं, इसको हम नहीं गिन रहे हैं, शुरुआत कर रहे हैं कहाँ तक, शुरुआत कर रहे हैं हम छः से और लास्ट हम नौ तक बोल रहे हैं। और दस को भी हम नहीं गिन रहे हैं क्योंकि बीच की संख्या है। तो इसका मतलब है दस क्या है, आखिरी की संख्या है, ये जो है आखिरी की संख्या है, तो यहाँ पर हम दस लिख दिए। अब पाँच तक नहीं गिने हैं, अर्थात पाँच जो है कट गए इससे, और इसके साथ साथ हम दस को भी नहीं गिने हैं, तो पाँच और एक छः, पाँच और एक जो है छः, तो छः संख्याओं को हम नहीं गिने, ये एक से लेकर के पांच संख्या और जो है दस, इतना हम टोटल छः संख्या को नहीं गिने, तो इस दस में से आपको छः को घटा देना है, मिल जाएगा चार, यही इसका उत्तर है। तो ठीक इसी प्रकार से जब पैंतीस से आप अस्सी तक गिनोगे तो पैंतीस अर्थात छत्तीस से शुरुआत करोगे तो पैंतीस तक तो आप गिनोगे ही नहीं, है ना भाई, पैंतीस तक तो आपको गिनना नहीं है, एक से लेकर के पैंतीस तक आपको गिनना ही नहीं है, आपको शुरुआत करना है छत्तीस से, इसका मतलब पैंतीस तक छूट गया और साथ ही साथ अस्सी भी छूटेगा, तो इसका मतलब अस्सी में हम पैंतीस और एक छत्तीस को क्या करेंगे, घटाएंगे, तो मिलेगा चवालीस। ठीक है, तो यही इसका उत्तर होगा ऑप्शन बी। अब मान लीजिए पैंतीस से लेकर के आठ सौ दे दिया, तो इसका मतलब है आठ सौ में हम जो है क्या करेंगे, छत्तीस को घटाएंगे। ठीक है, क्योंकि हम पैंतीस तक तो नहीं गिनेंगे और उसके बाद आठ सौ को भी नहीं गिनेंगे। तो यहाँ पर कब, जब यहाँ पर के बीच पूछा गया है, अगर से तक पूछा जाएगा तो उसका अलग तरीका होता है। ठीक है, चलिए जब भी उस प्रश्न को आएंगे से तक वाला तो उसको भी समझाएंगे। यहाँ पर इस प्रश्न को हल किए, वीडियो को लाइक कर दीजिए दोस्तों। अब अगला जो प्रश्न है, प्रश्न क्रमांक तेरह, वो भी बहुत महत्वपूर्ण है। प्रश्न क्रमांक तेरह है, अंकों, यहाँ पर अंक दिया गया है, में सभी अंकों का प्रयोग कर बनाई जा सकने वाली सबसे बड़ी संख्या होगी। यहाँ पर जो अंक दिया गया है उसमें सभी अंकों का प्रयोग करना है, है ना भाई, सभी अंकों का प्रयोग करना है और उससे सबसे बड़ी संख्या आपको बनाना है। तो सिंपल सा बात है, आप ऑप्शन को बाद में देखना, इसी को हल कर देना। सबसे बड़ी संख्या बनाना है तो देखो क्या करना है, सबसे बड़ी संख्या अर्थात यहाँ पर दिया है आठ, छः, नौ, सात और पाँच, इन्हीं अंकों को मिलाकर के एक सबसे बड़ी संख्या बनाना है जिसमें सभी अंकों का प्रयोग होना चाहिए। ठीक है, अब यहाँ पर थोड़ा सा प्रश्न में और सुधारना पड़ेगा। आठ, छः, नौ, सात और पाँच में सभी अंकों का, सभी का प्रयोग एक एक बार करके, एक एक बार, ठीक है, एक एक बार, यहाँ पर एक एक बार और लिखना था, एक एक बार प्रयोग करके, या फिर पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या यहाँ पर ऐसे लिखा जाता, थोड़ा सा यहाँ पर छूटा हुआ है। अब एक एक बार करना है तो हम क्या करेंगे, सबसे बड़ी संख्या के लिए शुरुआत क्या करेंगे, सबसे बड़े अंक को पहले लिखेंगे, ये पहले आ गया, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, ये आठ आ गया, उसके बाद बड़ी संख्या दोनों हटने के बाद ये सात है, उसके बाद ये छः है, है ना भाई, उसके बाद ये पाँच है। तो यहाँ पर देख सकते हो नौ आठ सात छः पाँच, नौ आठ सात छः पाँच, नौ आठ सात छः पाँच, देखिए ये वाला इसका उत्तर है। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको बनाना है। सबसे छोटी संख्या बोलेगा तो पाँच छः सात आठ नौ, इन्हीं अंकों से। ठीक है, चलिए प्रश्न क्रमांक चौदह, चार अंकों की सबसे छोटी संख्या और चार अंकों की कुल संख्या का योग होगा, यह किस प्रकार का सवाल है? चार अंकों की सबसे छोटी संख्या तो हमने पढ़ा है, है ना भाई, चार अंकों की सबसे छोटी संख्या एक हजार होता है, लेकिन चार अंकों की कुल संख्या कितनी होती है, ये थोड़ा सा कंफ्यूजन आ गया। अब इसको कैसे हल करें, किसी को भी लगा दे क्या तुक्का, किसी को भी लगा दे? नहीं, हमको पता करना होगा कि चार अंकों की कुल संख्या कितनी होती है। तो चार अंकों की कुल संख्या कितनी होती है, इसके मैं दो तरीके आपको बता रहा हूँ। पहला जो तरीका है, चार अंकों का पूछा है तो चार का गुणा कर दो आप एक हजार से। तीन अंकों का पूछा जाएगा, सॉरी ये नौ का गुणा करना है, चार बोल दिया था बोलते बोलते, नौ का गुणा करना है। यदि तीन अंकों का पूछा जाएगा तो नौ गुणा एक सौ, दो अंकों का पूछा जाएगा तो नौ गुणा दस, एक अंकों का पूछा जाएगा तो नौ गुणा एक, पांच अंकों का पूछा जाएगा तो नौ गुणा आप दस हजार करोगे। ये एक तरीका हुआ, इसको मैंने पहले काफी पहले से बता भी दिया है। अब जो दूसरा तरीका है, दूसरा तरीका अभी हमने जो हल किया उसी आधार पर, जैसे कि देखिए चार अंकों की संख्या की शुरुआत कहाँ होती है, एक हजार से, और फिनिश कहाँ होता है, नौ हजार नौ सौ निन्यानवे तक। सिंपल सी बात है, अर्थात यहाँ से लेकर यहाँ तक अभी हमने जो इसके पहले उदाहरण हल किया प्रश्न क्रमांक बारह, उसको देखे होंगे कि ये जो है के बीच पर है, पैंतीस से अस्सी के बीच। अब इसको आप देखो, ये दूसरे तरीका भी बता रहा हूँ, ये जो है यहाँ से यहाँ से यहाँ तक है, यहाँ से यहाँ तक है, ठीक है, वो के बीच था, यहाँ से यहाँ तक। इसको भी आप उसी तरीके से बना सकते हो। क्या होगा कि हमको गिनना कहाँ से शुरू करना है, एक हजार से।
है ना भाई, क्योंकि एक हज़ार से गिन रहे हैं। इसका मतलब हम नौ सौ निन्यानवे को हम नहीं गिन रहे हैं, नौ सौ निन्यानवे तक की संख्या को नहीं गिन रहे हैं। और ख़त्म कहाँ करें गिनना, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे तक। तो हमको सीधा मतलब यही निकाल लेना है कि हम जो है नौ सौ निन्यानवे तक नहीं गिन रहे हैं, तो हमें नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे में नौ सौ निन्यानवे को घटा देना है, क्योंकि गिनती यहाँ से शुरुआत हो रही है। जब घटाओगे तो ये भी निकल जाएगा, ठीक है, ये नौ हज़ार निकल जाएगा। चाहे आप इस तरीके से समझो, चाहे आप इस तरीके से समझो, आपको जो समझ में आता है उस प्रकार से बना सकते हैं। तो ये क्या निकला, चार अंकों की कुल संख्या। और यहाँ पर प्रश्न कहा गया है चार अंकों की सबसे छोटी संख्या अर्थात एक हज़ार और चार अंकों की कुल संख्या अर्थात नौ हज़ार। तो दोनों का योग है, तो एक हज़ार और नौ हज़ार कितना हो जाएगा, दस हज़ार। देख लीजिए कहाँ पर दस हज़ार है, ये है और ये है, दोनों सेम दिख रहा है, लेकिन ये है ना भाई, ये दस हज़ार है, ऑप्शन ए। ठीक है, अब प्रश्न क्रमांक पंद्रह। वीडियो को लाइक अवश्य करें और शेयर अवश्य करें। यदि Navodaya के क्लास को जुड़ना चाहते हैं तो आप जो है jnvst 2022 लिखेंगे तो आपको हमारे सारे वीडियो मिल जाएंगे। इसके साथ ही साथ जो है आप हमारे चैनल को जब आप ज्वाइन करते हैं या सब्सक्राइब करते हैं तो भी आपको मिल जाएंगे। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यूट्यूब में सर्च करना है Ujjwal Lakshya, ठीक है, Ujjwal Lakshya लिखेंगे। उसके बाद जो है हमारा चैनल आ जाएगा, ठीक है, जैसे देखेंगे हमारा चैनल आ गया, उसमें देखेंगे सब्सक्राइब लिखा हुआ है तो उसको सब्सक्राइब कर लेना। उसके बाद सब्सक्राइब करने के बाद ये बेल आइकन आता है, यदि आप इसको नहीं दबाते हैं तो क्या होगा कि सब्सक्राइब करने से आपको कोई मतलब नहीं होगा, क्योंकि आपको नए वीडियो नहीं मिलेंगे। इसलिए सब्सक्राइब करने के बाद इसको क्लिक करना, यहाँ पर ऑल का जो ऑप्शन है इसको दबाना, तब जो भी नया वीडियो मैं डालूंगा आपके मोबाइल पर नोटिफिकेशन पर मिलेगा। नोटिफिकेशन कहाँ होता है, आपके मोबाइल में सबसे ऊपर में या नीचे में देखना, ऐसे घंटे का चिन्ह होगा और उसमें जो है ऐसी नंबर भी लिखा रहता है। इस नंबर का मतलब है कि आपने जितने चैनल को सब्सक्राइब किए हैं उसमें से कुछ चैनल जो है वीडियो अपलोड कर दिए है। इसको जब क्लिक करेंगे, जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए जितनों को मैंने सब्सक्राइब करके रखा है उसमें से वीडियो अपलोड हुए हैं, उसको हम क्लिक करके देख सकते हैं। ये होता है नोटिफिकेशन। ठीक है, वापस क्लास में आते हैं, हम प्रश्न क्रमांक पंद्रह को हल करते हैं। प्रश्न क्रमांक पंद्रह है कि निम्न में से किस प्रश्न का उत्तर जो है पचपन होगा। क्या होगा, पचपन होगा। अब यहाँ पर उत्तर पूछा है तो भैया देखना पड़ेगा, प्रथम पांच प्राकृत संख्या का योग अर्थात एक धन दो धन तीन धन चार धन पाँच, इसको जोड़ेंगे तो पचपन होगा क्या, देख लेते हैं। उसके देखते हैं प्रथम दस प्राकृत संख्या का योग। तो जो बच्चों ने, जिन बच्चों ने जो है हमारा पचपन का खेल वाला वीडियो देखे हैं, पचपन का खेल बहुत बढ़िया वीडियो है, बहुत मज़ेदार वीडियो है, उस वीडियो को देखे हैं, उसको जो है कभी भी ऐसे प्रश्नों में जब पचपन पूछ देगा या एक सौ पचपन पूछ देगा या पाँच सौ पचपन पूछ देगा तो उसको जो है वो आसानी से बता पाएंगे कि जो है इसका उत्तर क्या होगा। कब, जब आप हमारा वीडियो देखेंगे पचपन का खेल, तो आप यूट्यूब में सर्च करना पचपन का खेल, आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। यहाँ पर इस प्रश्न को हल करते हैं, ये होगा इसका उत्तर ऑप्शन बी। उसी तरीके से मैंने बता दिया जैसे मैंने बताया था। अब इसको जो है क्या करेंगे आप सत्यता के लिए देख लीजिए, दो तीन चार पाँच छः सात, आठ, नौ और दस। जोड़ लीजिए इसको, एक धन दो तीन, तीन छः, छः चार दस, पाँच पंद्रह, छः इक्कीस, सात अट्ठाईस, आठ छत्तीस, नौ पैंतालीस और दस पचपन। तो ये इसका उत्तर होगा, है कि नहीं। अब प्रश्न क्रमांक सोलह, बहुत बढ़िया प्रश्न है। पांच अंकों की कुल संख्या और दो अंकों की कुल संख्या का अंतर होगा। अभी हमने एक कॉन्सेप्ट बताया था ना भाई कि किस प्रकार से आपको जो है चार अंकों की संख्या निकाले कुल अंकों कुल संख्या, तो यहाँ पर भी आप निकाल सकते हो पांच अंकों की कुल संख्या। पांच अंकों की कुल संख्या अर्थात पांच गुणा क्या करना पड़ेगा आपको, पाँच नौ गुणा, फिर से पाँच बोल दिया था, सॉरी, नौ गुणा आप जो है इस प्रकार से दस हजार लिखेंगे पांच अंकों के लिए। गिन लेंगे, पांच अंक होना चाहिए, एक दो तीन चार पाँच, और दो अंकों के लिए नौ गुणा दस, ये भी दो अंक होना चाहिए। तो आप देख सकते हो ये कितना है, नब्बे हजार, ठीक है। और दो अंकों की संख्या, दो अंकों की कुल संख्या नब्बे, इसको क्या करना है, अंतर करना है, अर्थात इसको घटाना पड़ेगा। घटाते हैं, यहाँ पर शून्य होगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, नौ आएगा। कुछ बच्चे घटाने में भी गलती कर देते हैं, भाई यहाँ पर नौ नहीं आएगा, है ना। यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर क्या होगा बताओ, बताइए। हाँ, यहाँ पर क्या होगा, देखिए मैं थोड़ा सा पेन को टच कर रहा था, ये शून्य है तो इस तरफ से चिल्हर कराएगा, तो ये दस फिर नौ फिर दस फिर नौ, यहाँ पर दस में से नौ गया एक, ये नौ, ये नौ और ये आठ, ठीक है, नौ नौ आठ। यहाँ पर देख लीजिए नवासी नौ सौ दस कहाँ पर है, नवासी नौ सौ दस यहाँ पर है, ठीक है। चलिए अब प्रश्न क्रमांक सत्रह, कैसा लग रहा है वीडियो कमेंट करके अवश्य बताइए। हमारा वीडियो बिल्कुल बेसिक पर रहता है और हम कोशिश करते हैं कि बच्चों को एकदम समझ में आए, इसलिए बहुत ही सरल तरीके से हम बताने का प्रयास करते हैं। आप लोग वीडियो को खूब शेयर करना ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले और आगे आने वाले समय में अच्छे से अच्छे वीडियो आपके लिए ले ले आ सकूँ, ठीक है। चलिए प्रश्न क्रमांक सत्रह है, नीचे दी गई संख्या में से सबसे न्यूनतम संख्या है। अब यहाँ पर शब्द हो गया सबसे न्यूनतम संख्या, तो सबसे न्यूनतम मतलब क्या होता है, इसको हमको समझना होगा। न्यूनतम सबसे छोटा, सबसे न्यूनतम अर्थात सबसे छोटा, ये सबसे कम, सबसे न्यूनतम या सबसे छोटी ऐसे शब्द का प्रयोग होता है। तो जहां न्यूनतम आया मतलब सबसे छोटा। अब इसमें से देख लो सबसे छोटा कौन सा है, कौन सा है देखो भाई, यहाँ पर देखोगे सभी पांच पांच अंकों का है। सबसे पहला काम क्या करना होता है, छोटा बड़ा संख्या देखने के लिए अंकों को गिनना पड़ता है। आप देख सकते हैं सभी जो है बराबर अंकों की संख्या है, पांच अंकों की, पांच पांच पांच, सभी पांच पांच अंकों की। अब हम इसका इस तरफ से, इस तरफ से शुरुआत देखते हैं। यहाँ पर एक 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 एक, ये सब बराबर है। यहाँ पर दो दो दो, सब में दो दो है। यहाँ पर चार पाँच तीन तीन, तो चार छोटा है पाँच से, है ना भाई। उसके बाद चारों ऑप्शन में से तीन तीन छोटा है। अब ये दोनों आउट हो गया, अब इसके बारे में आगे सोचना ही नहीं है। अब इन दोनों में तुलना करेंगे, यहाँ पर तीन, यहाँ पर तीन, यहाँ पर चार, यहाँ पर चार, यहाँ पर छः, यहाँ पर पाँच, ये छोटा है अर्थात यही सबसे न्यूनतम संख्या, ठीक है। चलिए प्रश्न क्रमांक अठारह, प्रश्न क्रमांक अठारह है, एक और शून्य का प्रयोग कर पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या होगी। अरे भाई एक और शून्य दो अंक दिया है तो पांच अंक कैसे बनाएंगे? यहाँ पर एक और शून्य दे दिया है, हो सकता है आठ और छः दे देगा, हो सकता है तीन और पाँच दे देगा। और पांच अंकों की संख्या बनाना है, सबसे बड़ी संख्या बनाना है या सबसे छोटी संख्या बनाना है, तो कैसे बनाएंगे? थोड़ा सा हमको यहीं पे समझना होगा। देखो यहाँ पर क्या हुआ है कि या तो आप इसी को बना सकते हैं तरीके को मैं जो बताऊंगा उसका, या दूसरा तरीका है आप जो है इसमें से ढूंढ लीजिए कि किसमें किसमें एक और शून्य है। पहले आप शून्य देखोगे पूरा एक एक है तो ये नहीं होगा, यहाँ पर एक और शून्य है, यहाँ पर भी एक शून्य है, यहाँ पर भी एक शून्य है। अब तीनों में से देख लो सबसे बड़ा कौन सा है, ये एक तरीका होगा, है ना भाई। ऑप्शन हमारे हमेशा जो है बच्चों की मदद करता है। तो यहाँ पर देखो ऑप्शन डी देख सकते हो, यहाँ पर एक एक एक, यहाँ शून्य शून्य शून्य, ये बड़ा है, है नहीं भाई, तो ये जो है सबसे बड़ा संख्या होगा। ठीक है, अब इसको हमने हल कैसे किया? अगर मान लीजिए ऑप्शन नहीं दिया रहता तो कैसे बनाएंगे? जैसे हम इसको भी बनाएंगे, इसको भी बनाएंगे, इसका सबसे छोटा बनाएंगे, चलो इसका सबसे छोटा और इसका जो है सबसे बड़ा बनाएंगे। ये तो हमने बना दिया, एक बार करेंगे तो जब भी ऐसे देंगे सबसे बड़ा बनाना है तो क्या करना, दोनों में से जो बड़ा अंक है उसको जो है जितने अंकों का बोला है पांच अंकों का, तो आप चार बार लिखो, एक दो तीन चार, और आखिरी में लगा दो छोटे संख्या, छोटे अंक को, बन गया। ठीक है, अब उसके बाद इसमें देखते हैं सबसे छोटा बोला है, सबसे छोटा बोला है तो जो छोटे अंक है उसको आप चार बार लिख दो, एक दो तीन चार, पांच अंकों की बोला है तो दस अंकों को बोलता है तो नौ बार लिखते हैं। उसके बाद सबसे बड़ी को अंतिम लिख दो, ये क्या बन गया, सबसे छोटा संख्या बन गया। कितने अंकों की, पांच अंकों का, जब इन दोनों बस का प्रयोग करना है। इसमें सबसे बड़ा बनाना है, इसमें सबसे बड़े बनाना है तो क्या करेंगे, पांच को चार बार लिख दीजिए, पांच को चार बार, आखिरी में तीन। ठीक है, अब मान लीजिए इससे पांच अंकों की छोटी संख्या बनाना है तो ऐसे लिखेंगे क्या, शून्य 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 फिर एक, ये तो एक ही अंक हो गया जी। तब कैसे करेंगे, तब कैसे करेंगे, जब शून्य आ गया तो पहले शुरुआत करो बड़े अंक से, फिर शून्य को तीन बार लिख दो, ठीक है, फिर ये बना, नहीं चार बार लिख दो, चलो ठीक, ये चार बार लिख दो अंतिम में, ये क्या बनेगा, सबसे छोटी संख्या, अर्थात तरीका वही रहेगा। ठीक है, जब शून्य आ जाएगा तो क्या करना है, बड़े अंक को शुरुआत में एक बार, उसके बाद छोटे अंक को, पूरे शून्य शून्य को लिखना। इसमें क्या हुआ, हमने छोटे अंक को पहले चार बार लिखा, उसके बाद बड़े अंक को डाले, है ना भाई। इसमें सबसे छोटा बनाना था, शून्य था इसलिए किए। ठीक है, अब प्रश्न क्रमांक उन्नीसवां, उन्नीसवां है, सात अंकों की सबसे छोटी संख्या व पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या का अंतर होगा। तो बहुत अच्छा प्रश्न है, ऐसे प्रश्न पूछे ही जाते हैं, हर साल पूछे जाते हैं। सात अंकों की सबसे छोटी संख्या कैसे करेंगे, भूल गए हैं कितना बार शून्य आएगा सात अंकों में। सिंपल सी बात है, सातवें स्थान पर एक रखो, उसके बाद छह बार आप शून्य लगा दो। ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट हमने बताया था जब छोटी बड़ी संख्या को आपके बीच हमने सिखाया था, उसका भी वीडियो इसी चैनल में है, ठीक है, आप सर्च कर लीजिएगा। अब यहाँ पर जो है पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या, आप पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होती है, ये एक दो तीन चार पाँच, ये बनता कैसे है, इसका बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, इसके लिए आप हमारा वीडियो देखना, उसका जो लिंक है मैं लास्ट में दे दूंगा या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर आपको मिल जाएगा। ठीक है, इसके बेसिक को समझना, केवल रटने पर नहीं, समझने पर भी मैंने काम किया है। ठीक है, अब इसको हम क्या करेंगे, घटाएंगे। तो ये घटाना भी बच्चों को मुश्किल लगता है, बता रहा हूँ, ऐसे घटाना भी बच्चों को मुश्किल लगता है। तो सिंपल से देखिए, यहाँ पर क्या हो जाएगा, शून्य में से नौ तो नहीं घटेगा तो ये हो जाएगा दस, दस में से एक घटा नौ घटा एक, ये नौ में से नौ शून्य, नौ में से नौ शून्य, नौ में से नौ शून्य, नौ में से नौ शून्य। अब यहाँ पर कितना है, शून्य कैसे बन रहा है देखो, थोड़ा पेन उल्टा चल गया था, ये सब शून्य है ना। यहाँ पर कितना बचा था, नौ, तो यहाँ पर आएगा नौ। ठीक है, क्योंकि हमने क्या किया था, इसको चिल्हर कराया तो ये दस हुआ था, दस में से देते गए देते गए, तो यहाँ पर कितना हुआ, नौ के बाद चार शून्य, कहाँ पर है नौ के बाद चार शून्य, ये देखिए नौ के बाद चार शून्य फिर एक, ये इसका उत्तर हुआ। ठीक है, अब जो है प्रश्न क्रमांक बीस, आखिरी प्रश्न आज की वीडियो का, बहुत अच्छा प्रश्न है। एक लड़का एक मार्केट में दुकान नंबर पंद्रह से पचास के बीच की दुकान में प्रतिदिन अखबार बांटता है। वो प्रतिदिन कुल कितने दुकान में पेपर बांटता है, पेपर अर्थात अखबार। ठीक है, आप थोड़ा सा समझिए इसको कैसे बनाना है। प्रश्न को घुमा दिया बिल्कुल। हमने जो दूसरा प्रश्न हल किया था, आपको बता दें, दूसरा जो प्रश्न था, नहीं इस वीडियो का जो बारहवां नंबर का प्रश्न था, इस वीडियो सॉरी इस वीडियो का दूसरा प्रश्न था और इस पीडीएफ का बारहवां नंबर का प्रश्न था। आपको थोड़ा दिखा रहा हूँ, ठीक है, आपको थोड़ा समझ में आएगा। ये देखिए, ये बारहवां नंबर का प्रश्न, इसमें क्या कहा गया था, पैंतीस से अस्सी के बीच में प्राकृतिक संख्या। अब यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, यहाँ पर देख सकते हो दुकान नंबर बोल दिया, पंद्रह से पचास के बीच की दुकान में। कॉन्सेप्ट बिल्कुल वही है, यहाँ पर इबारती प्रश्न बना दिया, एक उदाहरण के रूप में बता दिया, है ना। तो आपको घबराना नहीं है, आपको क्या करना है, पंद्रह से पंद्रह से पचास के बीच। अब चलिए बताइए तो कितना आएगा इसका उत्तर, पंद्रह से पचास के बीच कितना आएगा, अर्थात हम पंद्रह से पचास के बीच कह रहे हैं तो हम पंद्रह को नहीं गिनेंगे, है ना भाई, पंद्रह तक नहीं गिनेंगे और उसके साथ साथ पचास को भी नहीं गिनेंगे, तो पचास ऋण सोलह हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा। अब इसे आप घटा दीजिए, ये हो जाएगा चार और चौंतीस, ये इसका उत्तर हुआ। अगर ये बोल देता कि पंद्रह से पचास तक बोल देता, तक बोलता, के बीच की जगह तक बोल देता, तो क्या होता, इसको भी गिनते इसको भी गिनते, अर्थात हम इसके पहले चौदह तक नहीं गिनते, है कि नहीं, इसके पहले चौदह तक नहीं गिनते, तो हम पचास में से किसको घटाते, चौदह को घटाते, तो यहाँ पर छत्तीस आता। कब, जब से तक पूछा जाता है, यहाँ पर के बीच पूछा गया है, तो ये इसका उत्तर होगा। तो इस प्रकार से हमने बहुत ही महत्वपूर्ण दस प्रश्न आपके बीच रखा। अब जो हम बात करते हैं उस वीडियो का, तो ये जो वीडियो है, यहाँ पर जो वीडियो दिखाई दे रहा है, आप इसको सर्च भी कर सकते हैं इस नाम से, J N V S T twenty two number system नाम से सर्च कर सकते हैं, या जो है इसी वीडियो को जो आप देख रहे हैं वहाँ पर एंड बॉक्स एंड स्क्रीन में आ चुका है, उसे आप टच करके देख सकते हैं। ठीक है, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट अवश्य करना, आपके कमेंट का मैं इंतजार करूंगा। नमस्कार।